जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बोर्ड एग्ज़ाम 2025 के बारे में, यानी जितने बच्चे बोर्ड का एग्ज़ाम 2025 में देने वाले हैं और class 10th में हैं, उन बच्चों के लिए वीडियो बनाया जा रहा है। दोस्तों, यह सत्र की शुरुआत 2025 सत्र की शुरुआत के पहले ही मैं आपको बता दूँ कि जो आपके बहुविकल्पी प्रश्न अब आ रहे हैं, वो बहुविकल्पी प्रश्न सिलेबस और आउट ऑफ सिलेबस से भी क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्योंकि पेपर के जस्ट बाद मैंने सोल्यूशन कराया था और बहुत सारे हिंदी के टीचर्स से मैंने बात की और पता चला कि तीन चार क्वेश्चंस ऐसे ऐसे थे कि जो उनको भी नहीं आ रहे थे। तो आप तो मतलब कि प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको कैसे आएंगे, इसीलिए आप इस क्लास को एंड तक देखिएगा। आपके जितने भी बहुविकल्पी प्रश्नों से डाउट होंगे वे सारे के सारे डाउट को मैं क्लियर कर दूंगा। और मैं आपको बता दूं, मैं आपको बता दूं कि जो हिंदी सब्जेक्ट है वो आपकी सबसे कठिन सब्जेक्ट होगी, क्योंकि जो हिंदी के बहुविकल्पी होते हैं वे आउट ऑफ सिलेबस भी हो सकते हैं। इसी वजह से जो आपके क्वेश्चंस होंगे सबके सारे के सारे क्या होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। और 2024 का क्वेश्चन पेपर से लिया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे पेपर का कोड भी आपको दिख रहा होगा। समझ लीजिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से लिया गया है, कितना इंपॉर्टेंट होगा। टोटल 20 क्वेश्चन इस वीडियो में कराऊंगा। अगर जो आप 2025 में बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो आप इन प्रश्नों को देख, देखिए और कितने आप सही कर पा रहे हैं आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ठीक है बच्चों, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे पास कितने सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल 60-70 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं। यहाँ पे आप जितने भी लाइन से देखेंगे, देखिए ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जितने भी हैं, बहुत सारे क्वेश्चन पेपर मेरे पास हैं। टोटल यूपी बोर्ड में जितने भी 7 सेट के पेपर बनते हैं वे सारे के सारे सेट मेरे पास ऑलरेडी पड़े हैं और इन्हीं में से मैं क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। और मैं आपको बता दूं, जो हिंदी का सिलेबस का पैटर्न है, जो बहुविकल्पी प्रश्नों का पैटर्न है, वो बिल्कुल ही कठिन हो गया है। ठीक है बच्चों, तो आपको बिल्कुल रेगुलर क्लासेस होंगी बहुविकल्पी प्र-, प्रश्नों की, आपको रेगुलर अटेंड करना है। देखिए पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है हिंदी का 2025 के लिए। ठीक है बच्चों, पहला क्वेश्चन है कि वैदेही वनवास के रचनाकार हैं। देखिए पहले से इस पर टिक किया जा चुका है, इसलिए क्योंकि जो पेपर बच्चा दे रहा था उसने खुद टिक कर दिया है। ठीक है, तो आप लोग इसको इग्नोर करेंगे, आप लोग अपनी पढ़ाई पे ध्यान देंगे। ठीक है, पहला क्वेश्चन आपका है कि वैदेही वनवास के रचनाकार हैं। और ये क्वेश्चन पेपर में देखिए आपको कहीं से नहीं मिलेगा, किताब में आपको क्वेश्चन खोजेंगे तो नहीं मिलेगा। ठीक है ना बच्चों, तो जो वैदेही, वैदेही वनवास के रचनाकार हैं कौन है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। आप इसको क्या करेंगे, याद कर लेंगे। और आप एक एक क्वेश्चन को तो रट नहीं सकते, आप एक एक क्वेश्चन को रट नहीं सकते, इसीलिए मैं आपको बता दूं कि आपको पढ़ने का जो तरीका होना चाहिए, यानी कि इसको बार-बार रिपीट कीजिए, बार-बार एक ही चीज़ को जब आप देखेंगे तो आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये सारी की सारी बातें फीड हो जाएंगी। इसलिए बस आप क्लास को देखते रहिए, क्योंकि मैं इतने एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि आपको खुद ही आपके माइंड में सेट हो जाएगा। ठीक है, तो आपका पहला क्वेश्चन था वैदेही वनवास के रचनाकार, तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है कि प्रयोगवाद के कवि हैं। देखिए जो प्रयोगवाद के कवि हैं वो कौन हैं? तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, इनका पूरा नाम है अज्ञेय का, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, ये प्रयोगवाद के कवि हैं। किसके कवि हैं? प्रयोगवाद के। ठीक है बच्चों, तीसरा क्वेश्चन दिया है कि भाव विलास के रचनाकार हैं। आप कमेंट करके बताएंगे कि आपको पहले से कितने क्वेश्चंस के आंसर्स आ रहे थे। ठीक है, भाव विलास के रचनाकार कौन हैं? तो भाव विलास के रचनाकार बिहारी जी हैं। कौन है? बिहारी जी भाव विलास के रचनाकार हैं। बिहारी जी नहीं, इसमें सॉरी बच्चों एक गलती टिक किया बच्चा, बिहारी जी इसमें नहीं होंगे। भाव विलास के जो रचनाकार हैं वो देव हैं। कौन है? देव हैं। ठीक है, इसमें जो देव वाला ऑप्शन है वो क्या होगा? बिल्कुल राइट ऑप्शन है। ये क्या इसमें बिहारी गलत है बच्चों। ठीक है, चौथा क्वेश्चन देखिए, चौथा है कि छत्रसाल दशक कितन किन की रचना है? जो छत्रसाल दशक है, जो छत्रसाल दशक है वो किसकी रचना है? किसकी है? तो भूषण की। छत्रसाल दशक भूषण की रचना है, महाकवि भूषण की रचना है। ठीक है बच्चों, पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। पांचवा क्वेश्चन आपके सामने है कि कला और कला और बूढ़ा चाँद के रचनाकार हैं। तो जो कला और बूढ़ा चाँद है उसके रचनाकार कौन है? तो गिरजा कुमार माथुर। कौन है? गिरजा कुमार माथुर। इसमें क्या हो जाएगा? आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा गिरजा कुमार माथुर। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छठवां क्वेश्चन कि नीड़ का निर्माण फिर फिर, नीड़ का निर्माण फिर फिर किस विधा की रचना है? तो किस विधा की रचना है? आत्मकथा विधा की रचना है। आत्मकथा विधा की रचना है। ठीक है बच्चों, आत्मकथा विधा की क्या है? रचना है। तो ये आपके आत्मकथा विधा की रचना है। ठीक है, सातवां क्वेश्चन देखिए, सातवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से शुक्ल युग के लेखक हैं। शुक्ल युग के लेखक कौन है? तो श्याम सुंदर दास। श्याम सुंदर दास क्या हैं? शुक्ल युग के लेखक हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आठवां क्वेश्चन, ये आपका 801 एच जी कोड का है, 801 एच डी कोड का है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का है। ठीक है, तो इन सारे प्रश्नों को आप तैयार कर देंगे। ठीक है बच्चों, आठवां क्वेश्चन आपका दिया है, आठवां क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? जो इसमें से कौन सा कथन सही है? देखिए, पहला कथन दिया है कि शशांक के रचनाकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। तो जो शशांक के रचनाकार हैं वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल नहीं है, ये ऑप्शन गलत है बाबू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेक्स्ट ऑप्शन है कि आकाशदीप कहानी के लेखक राम कुमार वर्मा है, तो कौन से हैं? जयशंकर प्रसाद इसको लिखे हैं, यानी कि ये भी वाक्य गलत है। तीसरा है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र आलोचना साहित्य के जनक माने जाते हैं, तो कि यह क्या है? ये सही है। ये तीसरा वाला ऑप्शन क्या है आपका? सही है। यानी जो आपका सी वाला ऑप्शन है वो क्या है? बिल्कुल राइट है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र आलोचना साहित्य के जनक माने जाते हैं। क्या है? बिल्कुल राइट ऑप्शन है। ठीक है, नौवां है कि परीक्षा गुरु किस विधा की रचना है? जो परीक्षा गुरु है वो किस विधा की रचना है? तो परीक्षा गुरु आपकी उपन्यास विधा की रचना है, उपन्यास विधा की रचना है। ये हिंदी का प्रथम उपन्यास था परीक्षा गुरु। ठीक है बच्चों, दसवां क्वेश्चन देखिए। दसवां क्वेश्चन है कि बाण भट्ट की आत्मकथा के रचनाकार हैं। बाण भट्ट की आत्मकथा के रचनाकार धर्मवीर भारती हैं, धर्मवीर भारती हैं। ठीक है, ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया है कि रस के कितने अंग होते हैं? तो रस के आपके चार अंग होते हैं। ठीक है, ठीक है बच्चों, और हम सत्तर में सत्तर लाने की कोशिश करेंगे, बिल्कुल भी एक नंबर भी हम लोग कम नहीं करना चाहेंगे। ठीक है बच्चों, सत्तर में सत्तर लाने की आप लोग कोशिश कीजिएगा। और मैं अपने मार्क्स बता दूं कि सौ में से मेरे हिंदी में कितने हैं। सौ में से मेरे ज़्यादा नहीं, सौ में से मेरे इक्यानवे नंबर हैं हिंदी में। लेकिन सब बच्चों को चाहिए कि वो नब्बे से ऊपर लाएँ हिंदी में, नब्बे से ऊपर, क्योंकि ये तो अपना सब्जेक्ट है, इसको आप लोग तैयार कर सकते हैं। ठीक है ना। तो रस के कितने अंग होते हैं? तो चार होते हैं। चलिए बारहवां प्रश्न देखते हैं कि पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो कौन सा है? रूपक अलंकार। कैसे रूपक अलंकार है? पायो जी मैंने तो राम रतन धन पायो, क्या किया गया है इसमें? ठीक है ना, कि मैंने क्या पाया? राम रतन धन। इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो रूपक अलंकार है। ठीक है, तेरह नंबर क्वेश्चन है कि सोरठा के पहले चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो सोरठा के पहले चरण में ग्यारह मात्राएं होती हैं। कितनी होती हैं? तो ग्यारह मात्राएं होती हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि निर्दय शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग होगा, क्या होगा निर्दय शब्द में? तो जो निर है आपका, यानी कि जो निर है वो क्या होगा? निर्दय शब्द में क्या उपसर्ग है? तो निर, इसमें र में आपका हलंत रहेगा। ठीक है बच्चों, पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, नीलगाय में कौन सा समास है? तो कौन सा समास है? कर्मधारय। कैसे कर्मधारय है? नीलगाय आपने देखा होगा जिसमें नीलकंठ हो गया, नीलगाय हो गई, इसमें कौन सा समास होता है? तो कर्मधारय। आप लोग कमेंट करके बताते रहिएगा कि आपको कितना आ रहा था। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि खेत का तत्सम रूप है। खेत का तत्सम रूप क्या है? तो क्षेत्र है। भूमि क्या हो जाएगा आपका? गलत हो जाएगा, क्योंकि भूमि भी नहीं है, जमीन भी नहीं है, पृथ्वी भी नहीं है। जो क्षेत्र है वो क्या है? तत्सम रूप है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि युष्मद शब्द का पंचमी विभक्ति बहुवचन का रूप होगा, तो क्या होगा? सी ऑप्शन इसमें सही होगा, युष्मत होगा। क्या होगा? युष्मत होगा। ये सारे सारे ऑप्शन गलत हैं, युष्मत क्या इसमें सही है। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है अठारह नंबर क्वेश्चन है कि भाववाच्य में किसकी प्रधानता होती है? तो भाववाच्य में आपकी क्रिया की प्रधानता होती है, क्रिया की प्रधानता होती है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि वाक्य के कितने तत्व होते हैं? तो वाक्य के तीन तत्व होते हैं बच्चों। कितने होते हैं? तीन तत्व होते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन है कि अविकारी पद को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो अविकारी पद को अन्य किस नाम से पाया जाना जाता है? तो किस नाम से? अव्यय पद से, कि व्यय पद से, कि अव्यय पद से, किससे, किससे जाना जाता है? तो देखिए जो इसमें आपका अव्यय पद है, अव्यय पद है वो क्या होगा इसमें? राइट ऑप्शन होगा। ठीक है बच्चों, तो ये आपका बीस का बीस बहुविकल्पी प्रश्न आपके खत्म हो गए। और जो मेरी तैयारी मेरे चैनल से आप करने वाले हैं, सत्तर आउट ऑफ सत्तर की करने वाले हैं, क्योंकि मैंने सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको मैंने दिखाए कि मेरे पास सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पहले से मौजूद हैं और इन्हीं के लेवल के हिसाब से मैं आपको पढ़ाऊँगा, क्योंकि बहुत सारे हैं चैनल जो आपको पढ़ाएंगे, लेकिन आपको क्वेश्चन पेपर से जो छटा हुआ क्वेश्चन रहेगा वो हम देंगे, क्योंकि अदर लोग एन सी ई आर टी बुक से देंगे, लेकिन जो आपका एग्जाम पैटर्न है उसमें आउट ऑफ सिलेबस भी क्वेश्चंस आते हैं, तो वैसे भी क्वेश्चंस हम आपको देंगे जो आपके सिलेबस में नहीं भी होंगे और आपके लिए महत्वपूर्ण भी होंगे। ठीक है बच्चों, तो चलिए इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट करके बताइए। अगर जो और भी आपको वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जल्दी जल्दी लिख दीजिए कि हाँ सर मुझे 2025 के लिए और भी वीडियोज़ चाहिए, तो मैं जल्दी जल्दी बना के पोस्ट करूँगा। ठीक है, bye bye, take care of yours, मिलते हैं।